मैं Dr. Bhama Agarwal आपके अपने यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ।
आइए प्यारे बच्चों, आज हम ध्रुवस्वामिनी नामक नाटक का अध्ययन शुरू करते हैं। इस नाटक के अध्ययन से पूर्व इसे सरल और सहज बनाने के लिए हमें इसकी भूमिका को समझना होगा, जो इस प्रकार है। ध्रुवस्वामिनी नाटक छायावादी साहित्यकार जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित है, जो 1933 में प्रकाशित हुआ। यह भारतीय इतिहास के स्वर्णयुग गुप्त काल की पृष्ठभूमि को लेकर रचा गया। इसमें पुरुष सत्तात्मक समाज के शोषण के विरुद्ध नारी के विद्रोह द्वारा उसके अस्तित्व, अस्मिता, अधिकार, अनुचित विवाह से मोक्ष तथा पुनर्लग्न की समस्या का समाधान प्रस्तुत किया गया है। यहाँ समुद्रगुप्त की मृत्यु से लेकर चंद्रगुप्त के राजा बनने तक के समय के घटनाक्रम को तीन भागों में विभाजित किया गया है। पात्र सूची: ध्रुवस्वामिनी, मंदाकिनी, कोमा, चंद्रगुप्त, रामगुप्त, शिखर स्वामी, पुरोहित, शकराज, खिंगिल, मिहिरदेव, सामंत कुमार, शक सामंत, प्रतिहारी, प्रहरी, दासी, कुबड़ा, बोना, हिजड़ा, नर्तकियां। प्रथम अंक इस प्रकार है।
द्वितीय दृश्य के कुछ स्मरणीय बिंदु इस प्रकार हैं। नंबर एक, दूसरे दृश्य के आरंभ में शक दुर्ग के बगीचे में कोमा बड़े प्रेम से पौधों की देखभाल कर रही है। नंबर दो, कोमा अपने हृदय में समाये शकराज के प्रेम से पुलकित यौवन को बसंत का उत्सव मानती है और अपने मनोभाव एक गीत के रूप में व्यक्त करती है। नंबर तीन, तभी शकराज अपने ख्यालों में खोया हुआ नग्न तलवार हाथ में लिए वहां आकर टहलने लगता है, मगर कोमा को नहीं देखता। नंबर चार, शकराज के टहलने की आहट से कोमा को उसके आने का पता चलता है। नंबर पांच, जहां कोमा शकराज से अनन्य प्रेम करती है, वहां शकराज उसे विलास की सहचरी मानता है और वाग्दत्ता कहकर फुसलाए रखता है। नंबर छह, शकराज खिंगिल के न आने से चिंतित है, अतः कोमा से मदिरा मांगता है।
नंबर सात, तभी खिंगिल आकर रामगुप्त द्वारा शर्तों के मानने की सूचना देता है। नंबर आठ, शर्तों की स्वीकृति से प्रसन्न शकराज शक सामंतों के साथ अत्यधिक मदिरा और नृत्य के साथ विजय उत्सव मनाता है। नंबर नौ, रात्रि बढ़ने के साथ साथ ध्रुव स्वामिनी के लिए शकराज की बेचैनी बढ़ने लगती है। नंबर दस, तभी खिंगिल दुर्ग तोरण में शिविकाएँ अर्थात पालकियाँ आने की सूचना देता है। नंबर ग्यारह, खिंगिल शकराज से ध्रुव स्वामिनी की एकांत में मिलने की इच्छा के विषय में बताता है। नंबर बारह, शकराज ध्रुव स्वामिनी का मजाक उड़ाते हुए उसकी इच्छा स्वीकार कर एकांत में मिलने को राजी हो जाता है। नंबर तेरह, कोमा शकराज को समझाते हुए कहती है कि आज तुम एक स्त्री को अपने पति से विच्छिन्न कराकर अपने गर्व की तृप्ति के लिए कैसा अनर्थ कर रहे हो और नाराज होती है। नंबर चौदह, शकराज इस दुष्कर्म को राजनीतिक प्रतिशोध कहकर टालता है। नंबर पंद्रह, शकराज कोमा के इस वार्ता के समय आचार्य मिहिर देव आ जाते हैं और वह इस दुष्कर्म को अनुचित ठहराते हैं। नंबर सोलह, कामुक शकराज उनकी अवहेलना करता है तो वो जाने लगते हैं। नंबर सत्रह, उसी समय आकाश में विचरते नील लोहित धूमकेतु को देखकर अमंगल की सूचना देते हैं। नंबर अट्ठारह, ध्रुव स्वामिनी के वेश में चंद्रगुप्त और ध्रुव स्वामिनी शकराज के समक्ष असली ध्रुव स्वामिनी होने का नकली दावा कर उसे भ्रमित करते हैं। नंबर उन्नीस, तभी चंद्रगुप्त असली वेश में आकर शकराज को द्वंद्व युद्ध के लिए ललकारता है। नंबर बीस, शकराज मारा जाता है तभी मगध सामंत किले पर अधिकार कर लेते हैं। नंबर इक्कीस, सभी ध्रुव स्वामिनी की जय हो के नारों के साथ दुर्ग में प्रवेश करते हैं और पर्दा गिरता है। आइए प्यारे बच्चों, अब हम इस दूसरे अंक के पदों की व्याख्या के द्वारा इसकी विषय वस्तु को समझने की कोशिश करते हैं।
पद संख्या तेरह, खिंगिल, महाराज मैंने उन्हें अच्छी तरह समझा दिया कि हम लोगों का अवरोध दृढ़ है, उन्हें दो में से एक करना ही होगा, या तो अपने प्राण दें अथवा हमारे संधि के नियमों को स्वीकार करें। शकराज उत्सुकता से, तो वे समझ गए? खिंगिल, दूसरा उपाय ही क्या था? यह छोकड़ा रामगुप्त समुद्रगुप्त की तरह दिग्विजय करने निकला था, उसे इस बीहड़ पहाड़ी घाटियों का परिचय नहीं मिला था, किंतु सब बातों को समझकर वह आपके नियमों को मानने के लिए बाध्य हुआ। प्रसंग, प्रस्तुत पंक्तियां छायावादी साहित्यकार श्री जयशंकर प्रसाद जी द्वारा रचित ध्रुवस्वामिनी नामक नाटक के दूसरे अंक से ली गई हैं। संदर्भ, यहाँ नाटककार श्री जयशंकर प्रसाद जी ने ऐतिहासिक पृष्ठभूमि को आधार बनाकर कल्पना से एक ऐसा ताना बाना बुना है जिसमें नारी शोषण के विरुद्ध विद्रोह किया गया है और नारी के अस्तित्व, अस्मिता, अधिकार और पुनर्लगन की समस्या का समाधान प्रस्तुत किया गया है। यहाँ उस घटना के विषय में कहा है जब शकराज संधि के प्रस्ताव के अनुसार ध्रुवस्वामिनी और मगध सामंतों की पत्नियों को मांगता है और खिंगिल के लौटने का बड़ी बेसब्री से इंतजार करता है। खिंगिल लौट आया है और वह महाराज शकराज से कहता है कि व्याख्या शब्दों के अर्थ साथ साथ। यहाँ खिंगिल शकराज को बता रहा है कि महाराज मैंने उन्हें अच्छी तरह समझा दिया कि मैंने रामगुप्त और गुप्त शिविर में सबको यह बात अच्छी प्रकार से समझा दी कि हम लोगों ने जो आपके शिविर को घेरा है, घेराव डाला है, वह इतना अधिक मजबूत है कि उसे तोड़कर तुम बाहर नहीं निकल सकते और ना ही हम अपने उस घेराव को उठाने के लिए तैयार हैं। अर्थात खिंगिल शकराज की दृष्टि में अपने महत्व को बढ़ाने के लिए कहता है कि मैंने गुप्त शिविर में इतनी अच्छी प्रकार से समझाया कि वो डर गए, भयभीत हो गए। मैंने कहा कि इस घेराव को हटाने के केवल दो ही रास्ते हैं। एक तो ये कि गुप्त हमसे युद्ध करें और हमारा युद्ध इतना शक्तिशाली होगा, इतना मजबूत होगा कि तुम लोगों के प्राण बचना नामुमकिन है, अथवा हमारे महाराज के द्वारा जो संधि की गई है और उस संधि में जो नियम दिए गए हैं उनको यथावत स्वीकार करें। अर्थात कहने का भाव यह है कि हम शकों ने जो गुप्त शिविर को घेरा है वो अत्यंत मजबूती से और दृढ़ता से घेरा है। अब इससे छुटकारे के केवल दो ही रास्ते हैं। पहला कि तुम हमसे युद्ध करो और युद्ध में अपने प्राणों की बलि हमें दे दो, अथवा संधि की शर्तों के अनुसार ध्रुवस्वामिनी और मगध सामंतों की पत्नियां हमें उपहार में दी जाएं। इसके सिवा तुम्हारे प्राण बचने का कोई दूसरा रास्ता नहीं है। तब शकराज बेचैन होकर पूछता है, तो क्या वो समझ गए? क्या हमारी संधि की शर्तों को उन्होंने मान लिया? खिंगिल। तब खिंगिल कहता है, महाराज उनके पास दूसरा कोई रास्ता ही कहाँ था कि यदि वो हमसे युद्ध करते तो वो रणकौशल, वो बहादुरी, इतनी क्षमता उनकी नहीं कि वो हमसे सामना कर ले। यह छोकरा रामगुप्त कि यह छोटा सा अदूरदर्शी, विलासी, कमजोर, दुष्चरित्र भीरु रामगुप्त समुद्रगुप्त के समान दिग्विजय करना चाहता था। अर्थात कहने का भाव यह है कि कहां समुद्रगुप्त जैसा महान गुप्त सम्राट और कहां यह रामगुप्त, भला ये क्या दिग्विजय कर लेगा। उसे इन बीहड़ पहाड़ी घाटियों का परिचय नहीं मिला था कि वो नहीं जानता था कि ये सुनसान जंगली पहाड़ियां और घाटियां किस प्रकार की हैं और वहां कौन रहते हैं। किंतु सब बातों को समझकर वह आपके नियमों को मानने के लिए बाध्य हुआ कि जब मैंने यहाँ के विषय में, हमारे विषय में, इन पहाड़ों और घाटियों के खतरों के विषय में समझाया तो आखिरकार वह संधि की शर्तों को स्वीकार करने के लिए मान ही गया। अर्थात कहने का भाव यह है कि वह हमारे संधि की शर्तों को मानकर हमसे युद्ध करने से बचना चाहता है। आइए बच्चों, एक बार फिर इस पद की व्याख्या करते हैं। यहाँ खिंगिल शकराज की दृष्टि में अपने महत्व को बढ़ाने के लिए कहता है, महाराज, मैंने गुप्त शिविर में जाकर सम्राट रामगुप्त और उनके सभी साथियों को यह अच्छी प्रकार से समझा दिया है कि हमारा जो घेराव है वो बड़ा मजबूत है, दृढ़ है, कि हम किसी भी सूरत में अपने इस घेराव को हटाने की नहीं सोच सकते हैं और ना ही आप लोगों के पास इसे तोड़कर निकलने का कोई रास्ता है। अब इसके दो ही रास्ते हैं। पहला, हमसे युद्ध करें, हमें जीते और फिर आगे निकलें, अथवा महाराज शकराज के द्वारा जो संधि की शर्तें भेजी गई हैं उन्हें स्वीकार करें तो हम इस रास्ते से इस घेराव को हटा सकते हैं, अन्यथा इससे बचना संभव नहीं है। तब शकराज उत्सुक होकर, बेसब्र होकर, बेचैन होकर पूछता है, तो क्या उनके बात समझ में आ गई? तब खिंगिल कहने लगा, महाराज, इसके सिवा उनके पास रास्ता ही क्या था? यह छोकड़ा रामगुप्त जो अदूरदर्शी है, जो अपरिपक्व है, जो युद्ध कौशल जानता ही नहीं है, जो विलासी है, कमजोर है, दुष्चरित्र है, वो भला समुद्रगुप्त की भांति क्या दिग्विजय करेगा? उसे तो इस पहाड़ी क्षेत्र के विषय में, यहाँ सुनसान गहन जंगलों के विषय में, घाटियों के विषय में भी जानकारी नहीं है। और ये यह भी नहीं जानते थे कि इस क्षेत्र में शकों का साम्राज्य है और वो शक अत्यंत बहादुर हैं, वीर हैं और हिंसक हैं। किंतु अब वह जब मैंने सारी बातें उसको समझाई तो वह हमारी संधि की शर्त को मानने के लिए मजबूर हो गया। अर्थात वह हमसे युद्ध करते हुए डर रहा है। परिणाम स्वरूप वह हमारी संधि की शर्त को मानकर उन्हें पूरा करने के लिए तैयार है। भावार्थ, यहाँ नाटककार के कहने का भाव यह है कि रामगुप्त अत्यंत कमजोर शासक है, वह शकराज का सामना करने की शक्ति नहीं रखता है, अतः संधि करने को तत्पर है। विशेष, यहाँ खिंगिल द्वारा रामगुप्त के लिए छोकड़ा शब्द प्रयोग करना वास्तव में रामगुप्त की कमजोरियों की ओर संकेत है। शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली है, तत्सम प्रधान शब्दावली है, व्यंजना शब्द शक्ति है, प्रसाद गुण है, संवादात्मक शैली है और अनुभूति परक बिंब है। पद संख्या चौदह, शकराज प्रसन्नता से उठकर उसके दोनों हाथ पकड़ लेता है। ए, तुम सच कहते हो? मुझे आशा नहीं थी। क्या मेरा दूसरा प्रस्ताव भी रामगुप्त ने मान लिया? स्वर्ण के कलश में मदिरा लेकर कोमा चुपके से आकर पीछे खड़ी हो जाती है। खिंगिल, हाँ महाराज, उसने मांगे हुए सब उपहारों को देना स्वीकार किया और ध्रुवस्वामिनी भी आपकी सेवा में शीघ्र ही उपस्थित होती है। कोमा चौंक उठती है और शकराज प्रसन्नता से खिंगिल के हाथों को झकझोरने लगता है। प्रसंग पूर्ववत संदर्भ, यहाँ जब खिंगिल शकराज को बताता है कि रामगुप्त ने उनकी संधि की शर्त को स्वीकार कर लिया है तो वह अत्यधिक प्रसन्न हो जाता है, खुश होता है और भावुक होकर आश्चर्यचकित होकर पूछने लगता है, ए, तुम सच कहते हो? क्या ये समाचार सत्य है कि तुम सही कह रहे हो कि गुप्त सम्राट समुद्रगुप्त के वंशज रामगुप्त ने अपने घर की औरतों को संधि की शर्त के अनुसार देना स्वीकार कर लिया? मुझे आशा नहीं थी कि मुझे इस बात की तनिक भी आशा नहीं थी कि हमारी संधि की शर्त को वो स्वीकार कर पाएंगे। क्या मेरा दूसरा प्रस्ताव भी रामगुप्त ने मान लिया? क्या जो मैंने इस संधि की शर्त में दूसरी शर्त रखी थी वो भी रामगुप्त मान गया? अर्थात यहाँ शकराज के पूछने का अभिप्राय यह है कि जो मैंने शक सामंतों के लिए मगध सामंतों की पत्नियां मांगी थी, क्या उन्हें भी देना उसने स्वीकार कर लिया? यहां बच्चों ध्यान दें, शकराज इस विशेष बात को इसलिए पूछ रहा है कि ध्रुवस्वामिनी रामगुप्त की पत्नी है, लेकिन मगध सामंतों की पत्नियों का निर्णय भला रामगुप्त कैसे ले सकता है? क्या उसके सामंत भी उसी की भांति कमजोर, डरपोक हैं, भीरू हैं? स्वर्ण के कलश में मदिरा लेकर कोमा चुपके से आकर पीछे खड़ी हो जाती है कि कोमा सोने के कलश में शराब लेकर आती है और चुपचाप वहां महाराज के पीछे खड़ी हो जाती है। खिंगिल, हाँ महाराज, कि महाराज उसने वो भी स्वीकार कर ली, उसने मांगे हुए सब उपहारों को देना स्वीकार किया है कि हमने जो जो संधि में मांगा था वो सब उसने देना तय किया है। और महाराज ध्रुवस्वामिनी तो बहुत जल्दी आपकी सेवा में, ध्रुवस्वामिनी तो बहुत जल्दी आपकी सेवा में उपस्थित होने वाली है। जब ऐसी वार्ता, जब यह बात कोमा सुनती है तो वह चौंक उठती है, हैरान हो जाती है और शकराज इतना अधिक खुश हो जाता है कि वह भूल जाता है वो महाराज है और खिंगिल उसका दूत है। अतः वह खिंगिल के दोनों हाथों को पकड़कर इस प्रकार झकझोरने लगता है, हिलाने लगता है, मानो कोई बच्चा हट कर रहा हो, जिद कर रहा हो। आइए प्यारे बच्चों, एक बार फिर इस पद की व्याख्या करते हैं। यहाँ खिंगिल के द्वारा यह समाचार मिलने पर कि रामगुप्त ने उनकी संधि की शर्तों को स्वीकार कर लिया है, तो शकराज अत्यधिक खुश हो जाता है, प्रसन्न हो जाता है और वह भावुक होकर खिंगिल के दोनों हाथों को पकड़ लेता है और आश्चर्यचकित होकर पूछता है, ए, तुम सच कहते हो कि यह कैसे हो सकता है? क्या तुम मुझे सच कह रहे हो या मुझे वैसे ही प्रसन्न कर रहे हो, बना रहे हो? मुझे आशा नहीं थी कि मुझे इस बात का तनिक भी विश्वास नहीं था कि सम्राट समुद्रगुप्त का वंशज रामगुप्त इस प्रकार की संधि की शर्त को मानकर अपने गुप्त साम्राज्य की प्रतिष्ठा के प्रतिकूल कार्य करेगा। क्या मेरा दूसरा प्रस्ताव भी रामगुप्त ने मान लिया? क्या उसने मेरी संधि की दूसरी शर्त को भी स्वीकार कर लिया? अर्थात जो मैंने शक सामंतों के लिए मगध सामंतों की पत्नियों की मांग की थी, क्या महाराज उसके लिए भी मान गए? इस बात को विशेष तौर से पूछने के पीछे शकराज का उद्देश्य यह है, क्या रामगुप्त के सामंत भी रामगुप्त की ही भांति कायर, भीरु, डरपोक और दुष्चरित्र युद्ध से बचने वाले हैं? और उसी समय सोने के कलश में शराब लेकर कोमा आती है और शकराज के पीछे चुपचाप इस प्रकार खड़ी हो जाती है कि वह उन्हें दिखाई ना दे। तब खिंगिल ने कहा, हाँ महाराज, उसने हमारे द्वारा संधि में मांगे गए हर उपहार को देना स्वीकार किया है। और सबसे बड़ी बात महाराज, ध्रुवस्वामिनी बहुत जल्दी आपकी सेवा में हाजिर होने वाली है। इस बात को सुनकर कोमा चौंक उठती है, आश्चर्यचकित हो जाती है और शकराज इतना अधिक प्रसन्न हो जाता है कि वह स्वयं के राजा और खिंगिल के दूत होने के पद को भी, गौरव को भी भूल जाता है और उसके दोनों हाथों को पकड़कर उसी प्रकार हिलाने लगता है, झकझोरने लगता है, मानो कोई बच्चा हट कर रहा हो। भावार्थ, यहाँ नाटककार के कहने का भाव यह है कि शकराज इन संधि की शर्तों की स्वीकृति को सुनकर प्रसन्नता से दीवाना हो गया है, पागल हो गया है। विशेष, यहाँ संधि की शर्तों की स्वीकृति का अभिप्राय रामगुप्त की कमजोरियां हैं। शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली है, तत्सम प्रधान शब्दावली है, व्यंजना शब्द शक्ति है, प्रसाद गुण है, संवादात्मक शैली है और अनुभूति परक बिंब है। पद संख्या पंद्रह, शकराज। खिंगिल, तुमने कितना सुंदर समाचार सुनाया। आज देवपुत्रों की स्वर्गीय आत्माएं प्रसन्न होंगी, उनकी पराजयों का यह प्रतिशोध है। हम लोग गुप्तों की दृष्टि में जंगली, बर्बर और असभ्य हैं, तो हमारी प्रतिहिंसा भी बर्बरता के अनुकूल ही होगी। हाँ, मैंने अपने शूर सामंतों के लिए भी स्त्रियां मांगी थी। खिंगिल, वे भी साथ आएंगी। प्रसंग पूर्ववत संदर्भ, यहाँ उस घटना का उल्लेख किया है जिसमें खिंगिल शकराज को आकर बताता है कि रामगुप्त ने उनकी संधि की सभी शर्तों को स्वीकार कर लिया है, तो शकराज प्रसन्नता से पागल हो जाता है, दीवाना हो जाता है। तब वह भाव विभोर होकर खिंगिल से कहता है कि व्याख्या शब्दों के अर्थ आवश्यकता के अनुसार। यहाँ शकराज खिंगिल के द्वारा अपने मन वांछित वस्तु की प्राप्ति का समाचार सुन, अर्थात ध्रुवस्वामिनी की प्राप्ति का समाचार सुन अत्यंत प्रसन्न होकर कहने लगता है, खिंगिल तुमने कितना सुंदर समाचार सुनाया कि तुमने यह जो सूचना मुझे दी है यह बड़ी मनमोहक है, बड़ी मादक है, बड़ी सुंदर है, आकर्षक है। आज देवपुत्रों की स्वर्गीय आत्माएं प्रसन्न होंगी कि आज हम शकों के जो पूर्वज हैं, जो स्वर्ग में निवास कर रहे हैं, उनकी आत्माएं बड़ी खुश हो गई होंगी कि हमने उनकी हार का कैसा प्रतिशोध लिया है, बदला लिया है। अर्थात समुद्रगुप्त की दिग्विजय के दौरान जो शक हार गए और वीर गति को प्राप्त हुए, अब शकराज उन्हीं के विषय में सोचते हुए कहता है कि जब आज उन्हें इन संधि की शर्तों के विषय में पता चलेगा तो स्वर्ग में बैठे मेरे पूर्वजों की आत्माएं अत्यंत खुश होंगी, प्रसन्न होंगी, भाव विभोर होंगी कि उनके वंशज ने उनके अपमान का इस प्रकार से बदला ले लिया है। हम लोग गुप्तों की दृष्टि में जंगली, बर्बर और असभ्य हैं कि गुप्त वंशीय लोग हम लोगों को जंगली समझते हैं, खाना बदोश समझते हैं और हमें हिंसक समझते हैं तथा असभ्य अर्थात सभ्यता और संस्कृति से रहित समझते हैं। यहाँ शकराज कहता है कि गुप्त वंशीय सम्राट हमें जंगल में रहने वाली ऐसी जाति समझते हैं जो हिंसक है और जो सभ्यता और संस्कारों से रहित है। तो फिर हमारा बदला, हमारा विरोध भी तो उसी हिंसा और असभ्यता के अनुसार ही होना चाहिए। अर्थात हमारे इस प्रतिशोध बदले में संस्कारों के लिए कोई स्थान नहीं है, मान मर्यादा के लिए कोई स्थान नहीं है। अब उनको एहसास होना चाहिए कि उनका पाला किनसे पड़ा है। हाँ, मैंने अपने शूर सामंतों के लिए भी स्त्रियां मांगी थी कि और हाँ खिंगिल, मैंने अपने बहादुर सामंतों के लिए भी मगध सामंतों की स्त्रियों की मांग की थी। तब खिंगिल कहने लगा, महाराज वो भी साथ आएंगी कि रामगुप्त ने शर्त के अनुसार उन्हें भी देना स्वीकार कर लिया है। आइए बच्चों, इस पद की व्याख्या एक बार फिर करते हैं। यहाँ जब खिंगिल शकराज को संधि की शर्तों के मानने के विषय में बताता है तो वह अत्यधिक भावुक हो जाता है, प्रसन्न हो जाता है और खिंगिल से कहने लगता है कि खिंगिल, आज तो तुमने बड़ा ही सुंदर समाचार सुनाया है। यह मस्ती भरा, मादक और आनंद देने वाली खबर है, क्योंकि आज जो शक समुद्रगुप्त के समय युद्ध करते हुए वीरगति को प्राप्त हो गए थे और हमें हार का मुंह देखना पड़ा था, आज स्वर्ग में बैठे मेरे पूर्वजों की वो आत्माएं अत्यंत प्रसन्न होंगी, क्योंकि उनके इस वंशज ने उनकी हार का बदला ले लिया है। गुप्त लोग हम लोगों को जंगली समझते हैं, हिंसक समझते हैं और सभ्यता और संस्कारों से रहित समझते हैं। तो हमारा जो बदला है वो उनकी सोच के अनुसार ही, अर्थात हमारे इस बदले में सामाजिक नियम, मान मर्यादा, सम्मान जैसी कोई वस्तु नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वो हमें समझते ही ऐसा है। अब उन्हें पता चलेगा कि शकों का प्रतिशोध किस प्रकार का होता है। और हाँ खिंगिल, मैंने अपने बहादुर सामंतों के लिए भी स्त्रियों की मांग की थी। क्या रामगुप्त उसके लिए भी तैयार हैं? खिंगिल कहने लगा, हाँ महाराज, ध्रुवस्वामिनी के साथ वो भी अवश्य आएँगी। भावार्थ, कहने का भाव यह है कि शकराज अपने पूर्वजों की हार का बदला और गुप्तों की दृष्टि में उन्हें जो बर्बर समझा जाता है, वह उस अपमान का बदला भी लेना चाहता है। विशेष यहाँ पर शकराज की पशुता और असभ्यता का परिचय मिलता है। शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली है, तत्सम प्रधान शब्दावली है, व्यंजना शब्द शक्ति है, प्रसाद गुण है, संवादात्मक शैली और अनुभूति परक बिंब है। पद संख्या सोलह, शकराज तो फिर सोने की झांझ वाली नाच का प्रबंध करो, इस विजय का उत्सव मनाया जाए और मेरे सामंतों को भी शीघ्र बुला लाओ। खिंगिल का प्रस्थान। शकराज अपनी प्रसन्नता में उद्विग्न सा इधर उधर टहलने लगता है और कोमा अपना कलश लिए हुए धीरे धीरे सिंहासन के पास जाकर खड़ी हो जाती है। चार सामंतों का प्रवेश। दूसरी ओर से नर्तकियों का दल आता है। शकराज उनकी ओर देखता हुआ सिंहासन पर बैठ जाता है। नर्तकियां नाचती हुई गाती हैं। प्रसंग पूर्ववत संदर्भ। जब खिंगिल रामगुप्त के द्वारा संधि की शर्तों की स्वीकृति की सूचना देते हैं तो शकराज अत्यंत प्रसन्न हो जाता है। जब उसे यह पता चलता है कि अब उसके पास ध्रुवस्वामिनी और मगध सामंतों की स्त्रियां भी आने वाली हैं, तो उसे यह अपनी अद्भुत विजय लगती है और इस विजय के कारण वह प्रसन्नता से उत्सव मनाना चाहता है और इस उत्सव के लिए वह खिंगिल से कहता है कि व्याख्या शब्दों के अर्थ साथ साथ कि अपनी इस जीत का उत्सव मनाते हुए आनंद लेने के लिए शकराज खिंगिल से कहते हैं कि जाओ फिर सोने के झांझ वाले नृत्य का प्रबंध करो कि अब सोने के झांझ वाला नाच गाना होना चाहिए और मदिरा का दौर चलना चाहिए। इस जीत का उत्सव ऐसा मनाया जाए जो अद्भुत हो, अनुपम हो, अद्वितीय हो। और हाँ खिंगिल, मेरे उन सामंतों को भी शीघ्र बुला लाओ जिनके लिए मगध सामंतों की स्त्रियां अब आने वाली हैं। अर्थात कहने का भाव यह है कि मुझे ध्रुवस्वामिनी और सामंतों को स्त्रियां मिलने वाली हैं, अतः हम सब मिलकर इस नाच गाने और मदिरा का भरपूर आनंद लें। इसके लिए सोने के झांझ वाली नाच का आयोजन होना चाहिए। और यह सुनकर खिंगिल वहां से चला जाता है। शकराज इतना अधिक प्रसन्न है कि वो बड़ी बेचैनी के साथ इधर उधर टहलने लगता है और कोमा जो सोने के कलश में मदिरा लिए हुए हैं, वह धीरे धीरे कलश को अपने हाथ में लिए हुए सिंहासन के पास जाकर खड़ी हो जाती है। उसी समय चार सामंत वहां आ जाते हैं और दूसरी तरफ से नर्तकियों का एक समूह आता है। अनेक नृत्यंगनाएं नाचने के लिए वहां मंच पर आ जाती हैं। शकराज उनकी ओर देखता हुआ सिंहासन पर बैठ जाता है कि जब शकराज देखता है कि नृत्यांगनाएं अर्थात नर्तकियां आ गई हैं तो वह सिंहासन पर जाकर बैठ जाता है और वह नर्तकियां नृत्य प्रस्तुत करने लगती है। आइए बच्चों, एक बार फिर इस पद की व्याख्या हम करते हैं। यहाँ जब खिंगिल शकराज को बताता है कि रामगुप्त ने संधि की सभी शर्तों को स्वीकार कर लिया है, वह ध्रुवस्वामिनी और मगध सामंतों की स्त्रियों को बहुत जल्द शक दुर्ग में भेजने वाला है, तो शकराज की प्रसन्नता का ठिकाना नहीं रहता। इसलिए वह अपने इस जीत का उत्सव नाच और गाने के साथ मदिरा का पान करते हुए मनाना चाहता है। उसकी इच्छा है कि ये जीत का उत्सव बड़े आनंद और उल्लास के साथ इस प्रकार मनाया जाए जैसा पहले कभी न मनाया गया हो। इसलिए वह खिंगिल को आदेश देता है कि सोने के झांझ वाले नृत्य का प्रबंध करो, नर्तकियों को बुलाओ, मदिरा मंगाओ और मेरे उन सामंतों को भी बुला लाओ जिनके लिए स्त्रियां आने वाली हैं। यह बात सुनकर खिंगिल वहां से चला जाता है और शकराज इतना अधिक खुश होता है कि बेचैनी में वो इधर उधर घूमने लगता है। उसे इस प्रकार घूमता हुआ देखकर कोमा अपनी सोने वाले कलश को लेकर सिंहासन के पास जाकर खड़ी हो जाती है। तभी एक तरफ से चार सामंत प्रवेश करते हैं तथा दूसरी तरफ से नाचने वाली स्त्रियों का एक दल मंच पर आ जाता है। शकराज उन सबको अपने पास आया हुआ देखकर सिंहासन पर जाकर बैठ जाता है और नाचने वाली स्त्रियां
गीत गाते हुए नाचने लगती हैं। भावार्थ, यहाँ नाटककार के कहने का भाव यह है कि शकराज अपनी विलास प्रियता के कारण ध्रुवस्वामिनी की प्राप्ति की सूचना पाकर अत्यधिक प्रसन्न है। विशेष, यहाँ शकराज की विलासी प्रवृत्ति को दर्शाया गया है। शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली है, तत्सम प्रधान शब्दावली है, व्यंजना शब्द शक्ति है, प्रसाद गुण है, संवादात्मक शैली और अनुभूति परक बिंब है। आज की कक्षा में प्यारे बच्चों इतना ही। अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। पिछली वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आशा है पढ़ा गया विषय आपको समझ में आया होगा। अपने भाव व विचार कमेंट बॉक्स में लिखें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब करें। आपका दिन और जीवन मंगलमय हो, इसी शुभकामना के साथ आभार, धन्यवाद।